नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि piracetam tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, piracetam tablet को कैसे लेना चाहिए और piracetam tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि piracetam tablet को लेते समय क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए। piracetam tablet को नूट्रोपिल और कोग्निटैम आदि ब्रांड नेम से भी जाना जाता है। piracetam tablet चार सौ एम जी, आठ सौ एम जी व एक हज़ार दो सौ एम जी की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। piracetam tablet दिमाग में ऑक्सीजन और ब्लड के सर्कुलेशन को बढ़ावा देती है और दिमाग की नर्व सेल्स को स्वस्थ बनाए रखने में मदद करती है। piracetam tablet का उपयोग दिमाग की कार्यप्रणाली को बेहतर बनाने के लिए किया जाता है। piracetam tablet का उपयोग सिर में कोई चोट लगने पर, अल्जाइमर डिजीज होने पर, लकवा लगने पर, दिमाग की याददाश्त कमजोर होने पर, डिप्रेशन होने पर और पार्किंसंस डिजीज होने पर piracetam tablet का उपयोग किया जाता है। पार्किंसंस डिजीज होने पर हाथों या पैरों का अपने आप हिलना, हाथों या पैरों में कंपन होना, हाथों व पैरों की गति धीमी होना, खड़े होने में कठिनाई होना, शरीर का संतुलन बनाए रखने में परेशानी होना, चबाने, निगलने या बोलने में परेशानी होना और मांसपेशियों में अकड़न होना आदि लक्षण पार्किंसंस डिजीज होने पर हो सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में piracetam tablet की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में piracetam tablet की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे चक्कर आना, सिरदर्द होना, उल्टी आने का मन होना, शरीर में थकान होना, नींद न आना, दस्त होना, पेट में बेचैनी होना, पेट दर्द होना, आंखों में धुंधलापन होना, दिल की धड़कन का कम या तेज होना, ब्लड प्रेशर कम होना और त्वचा पर रैशेस होना आदि साइड इफेक्ट्स piracetam tablet की वजह से हो सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि piracetam tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। piracetam tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आमतौर पर अठारह साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर piracetam आठ सौ एम जी टैबलेट को दिन में तीन बार लेने की सलाह देते हैं। piracetam tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको piracetam tablet को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। अब हम डिस्कस करेंगे कि piracetam tablet को लेते समय क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए। किडनी की कोई गंभीर बीमारी होने पर और सेरिब्रल हेमरेज होने पर यानी दिमाग के अंदर ब्लीडिंग होने पर piracetam tablet को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है, इसलिए इन कंडीशंस में डॉक्टर की सलाह के बिना piracetam tablet को नहीं लेना चाहिए। अभी इसके बारे में पर्याप्त डेटा अवेलेबल नहीं है कि piracetam tablet प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को नुकसान पहुंचाती है या नहीं, इसलिए ज्यादातर डॉक्टर प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को piracetam tablet को न लेने की ही सलाह देते हैं। इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को piracetam tablet को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका piracetam tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।